मेरा नम बृद्धी शर्मा है, मैं होली हाट स्कूल में छटी कक्षा में पढ़ती हूँ आज मैं आप सबको महात्मा गांधी जी के बारे में कुछ रोचक बाते बताने जा रही हूँ महात्मा गांधी जन्हें राश्ट्र पिता के नाम से जाना चाता है भारत के स्वतंद्रता संग्राम के महान नेता थे उनके सिध्धांत वजीवन आज भी लाखों लोगों को प्रेड़ करते हैं गांधी जी ने हमें सिखाया कि सत्य और अहिंसा का मार्ग हमेशा सर्वोच्य होता है गांधी जी की यात्रा दक्षिन अफ्रीका से शुरू हुई जहां उन्होंने नसलिय भेदभाव का सामना किया वहां के परिस्थित्यों ने उन्हें अहिंसा के माध्यम से अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ने की फ्रेड़ ना दी गांधी जी का जीवन हमें यह सिखाता है कि मुश्किलों का सामना करते समय हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए उन्होंने कई बार जेल यात्रा की परन्तु उन्होंने अपने अधर्शों से समझाता नहीं किया उनकी द्रड़ता हमें यह प्रेणा देती है कि कठिनाया केवल अस्थे होती है हमें अपने आदर्शों पर अड़ेग रहना चाहिए गांधी जी का प्रभाव केवल भारत तक सीमित नहीं रहा उन्होंने दुनिया भर में अन्याय के खिलाव संघर्ष करने वाले नेतां को भी प्रेरित किया मार्टिन लूथर, किंग जूनियर और नेंचिन मंडिला जैसे नेता उनके विचारों से प्रभावित होकर अपने देश में बद्गलाव लाने की काम किये गांदी जी ने सधारन जीवन जी ने और आक्म निर्भरता के बारे में भी बात की उन्होंने कहा कि असली खुशी संसारिक वस्तों में ही नहीं बलकि रिष्टों और समाज के प्रते योगदान में भी होती है आज की दुनिया में जहां संगर्ष और विभाजन आम बात है गांदी जी की शिक्षाएं और भी महत्वपून हो जाती है जो हमें याद लाती है कि बद्गलाव हमेशा स्यन्चे शुरू होता है अंत में हम कह सकते हैं कि महात्मा गांदी जी का जीवन प्रेड़ना का अद्बुच्त्रोत है उनके सत्य, अहिंसा और न्याय के प्रती अडिक समर्पन ने हमें सिखाया है कि हम सभी में बद्लाव लाने की किशमता है जब हम उनके विचारों को अपने जीवन में अपनाते हैं तो हम नहीं केवल उनके योगदान को मानते हैं बल्कि एक उजवल और करुणामे दुनिया के लिए काम करते हैं धन्यवाई करते हैं